जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे राधे मेरे channel learning with siya में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम ये वेलवेट में से आपको आठ नंबर के ठाकुर जी की बहुत ही प्यारी सी पोशाक बनाएँगे, बनाना सिखाएँगे। दोस्तों, ये वेलवेट शनील और मखमल है, इसे शनील भी कहते हैं, मखमल भी कहते हैं। ये लाइक्रा वेलवेट नहीं है, लाइक्रा वेलवेट में प्रॉब्लम आती है कि मशीन की सुई आपको चेंज करनी पड़ती है, वरना मशीन चलती नहीं है, लेकिन इस वेलवेट में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो चलिए इसमें से हम आज आपको आठ नंबर के ठाकुर जी की ड्रेस बनाना बताते हैं। दोस्तों, ड्रेस हम दिवाली के लिए बना रहे हैं, इसलिए थोड़ी हैवी बनाएँगे और इसे स्टिच हम बहुत कम करेंगे। तो जिन लोगों को स्टिचिंग नहीं आती है वो भी इस ड्रेस को बना पाएँगे। इस ड्रेस को हम कुंदन से बनाएँगे और ज्वेलरी वाले डिज़ाइन डालेंगे इसमें। तो ये ड्रेस बहुत ख़ास है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए ड्रेस बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने एक न्यूज़पेपर लिया है और न्यूज़पेपर को हमने सोलह बाई सोलह का, सोलह सौ बाई सोलह इंची का स्क्वायर पीस हमने इसे कट कर लिया है। अब इसे हम एक बार लंबाई में और एक बार चौड़ाई में फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद सेंटर से हम इसे आठ बाई आठ इंची नाप करके, सारा आठ आठ इंची में गोलाई में सॉरी नाप करके, ये चारों तरफ इंची टेप को घुमा घुमा करके आठ आठ इंची नाप करके गोलाई में कट कर लेंगे। साथ ही कमर की गोलाई भी हम साथ ही साथ कट कर लेंगे। ये कमर की गोलाई के लिए हमने सवा सवा इंची चारों तरफ से लिया है। तो ये टोटल जो हमारी कमर की गोलाई हो जाएगी ना, वो ढाई इंची हो जाएगी, सवा इंची हमने एक साइड का है। अब इसे हम कट कर लेते हैं। अब इसकी गोलाई को नाप लेते हैं। साढ़े बारह इंची हमारी इसकी गोलाई आ रही है, जो चार तय करके हमने डायामीटर लिया हुआ है। इसमें से हम क्या करेंगे, इसका वन थर्ड यानी सवा चार इंची पर हम एक निशान लगाएंगे। ये देखिए, सवा चार इंची पर हमने ये मार्क किया। अब मार्क करने के बाद इस मार्क पर हम इसे इस तरीके से डबल फोल्ड कर देंगे, तो ये हमारा एक तिहाई भाग हो जाएगा। ये वन फोर्थ जो हमने लिया हुआ है इसका एक तिहाई हो गया, इसका भी हमने डबल फोल्ड कर लिया। ये देखिए, अब इसमें हम ऊपर से ये डेढ़ इंची लेंगे, नीचे से यहाँ से ये डेढ़ इंची लेने के बाद में हम इसकी गोलाई कट करेंगे इस तरीके से। इसको हम कट कर लेते हैं। कट करने के बाद अब इसे हम पेपर को खोलते हैं तो देखिए ये हमारा बारह कली का एक फ्लावर बन गया। अब ये जो पोशाक का डायामीटर कटेगा ना, वो इसी को रख करके हम कट करेंगे। इस सत्रह बाई सत्रह इंची का हमने वेलवेट का पीस कट कर लिया है। साथ ही हमने ये पेपर फोम लिया है, जैसे पेपर बुकरम, जैसे सॉरी पेस्टिंग बुकरम आती है, उसी तरीके की ये पेपर फोम आती है। इसमें भी वैक्स लगा होता है और ये भी हमारे कपड़े के साथ ये गर्म प्रेस से करते हैं तो ये चिपक जाती है। तो गर्म प्रेस करने के लिए हमने रख दी है। ये पेपर फोम को इसके ऊपर हम चिपका देंगे। पेपर फोम ने हमने इसके ऊपर चिपका ली है, ये इसके ऊपर वेलवेट के ऊपर बहुत आसानी से चिपक गई है।
अब जो हमने पेपर पर पैटर्न कट किया है ना, इसको इसके ऊपर रखेंगे और रखने के बाद हम इसमें क्या करेंगे, ये आलपिन से पहले पिन कर लेते हैं ताकि ये पेपर इधर उधर ना भागे। वेलवेट में कटिंग करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है। आलपिन करने के बाद में इसमें हम पेन से निशान लगाएँगे, मार्क लगा करके, और जैसा हमारा बिल्कुल पैटर्न कटा हुआ बिल्कुल सेम उसी तरीके से हम इस वेलवेट को कट कर लेते हैं। पूरा फ्लावर हमने मार्क कर लिया है। अब जो पिन हमने लगाई है ना, उनको निकाल लेते हैं इनमें, इसमें से, और निकालने के बाद देखिए ये पूरा मार्क हो गया। अब इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। साथ ही अस्तर भी हमने कट कर लिया है और अस्तर कट करने के बाद में ये चारों तरफ बिल्कुल किनारे किनारे हम सिलाई लगाएंगे और सिलाई लगाने के बाद में हमें सेंटर में भी सिलाई लगा लेनी है। साथ ही जो कमर की गोलाई है ना, उसको भी हाईलाइट कर लेंगे सिलाई लगा करके और इसे कट कर लेंगे हम। सेंटर में से हम पूरा कट नहीं करेंगे, जो हम खोलते हैं थोड़ा आधा घेरी हम इसको खोलेंगे कमर में पहनाने के लिए। तो पहले सिलाई लगा लेते हैं। ये सारी पिन्स हम निकाल लेते हैं हम। चार इंची के करीब हम ये इसे ओपन रखना है, क्योंकि ठाकुर जी को पहनाने के लिए हमें थोड़ा ओपन रखना पड़ेगा। तो यहाँ पर चार इंची पर मार्क कर लेते हैं। अब ये चार इंची में हम इस तरीके से यू टर्न दे करके और सिलाई लगा लेते हैं ताकि हम इसमें कट लगा सकें। और साथ ही कमर की गोलाई में भी हम सिलाई लगा लेते हैं और सिलाई लगाने के बाद में गोलाई को हम कट करके बाहर निकाल देंगे।
अब यहाँ से लेकर के हम यहाँ तक इसे कट कर देंगे, साथ ही ये गोलाई कट कर लेंगे और साथ ही ये अस्तर को फिनिश करके इसकी कटिंग कर देंगे।
कटिंग हमने कर ली और बहुत फिनिशिंग के साथ की है। अब इसमें हमें कोई टिश्यू टेप वगैरह नहीं लगाना, कुछ नहीं करना, ना ही बाहर इसकी लॉकिंग करनी है। बस हम इसको नेफा इसका लगाएंगे कमर में डोरी डाल करके, जैसा हमेशा हर पोशाक में आपको बताते आए हैं। इसके लिए हमने देखिए डेढ़ इंची चौड़ी ये वेलवेट की पट्टी कट की है और ये और भी पट्टी हमने कट की है। इसको अंदर की साइड थोड़ा आधा इंची हमने फोल्ड किया, उसके बाद पूरी गोलाई में इसे टक कर लेते हैं।
ये एक साइड हमने टक कर लिया, अब दूसरी साइड के लिए इसको ऐसे मोड़ेंगे। मोड़ने के बाद अंदर डोरी इंसर्ट करेंगे और डोरी को रखने के बाद में इस तरीके से इसे सिलाई लगा लेंगे बिल्कुल किनारे किनारे।
ये निफा हमने लगा लिया। अब निफा लगाने के बाद देखिए एंड्स पर हम कोई टिश्यू टेप वगैरह नहीं लगा रहे हैं, लेकिन हम एंड में अभी फेवी बॉन्ड की मदद से इसमें कुंदन चिपकाएँगे तो वो अपने आप हमारे जो इसके एंड्स हैं जो रेशी वगैरह निकलते हैं वो अपने आप चिपक जाएँगे, फिर बाहर नहीं निकलेंगे। डेकोरेशन के लिए देखिए अलग अलग साइज़ के अलग अलग डिज़ाइन के हमने कुंदन लिए। इन्हीं कुंदन से हम पूरी ड्रेस बनाएँगे। स्टिचिंग का काम हमारा बस इतना ही रहेगा इसमें। अब स्टोन ये सॉरी कुंदन लगाने से पहले सबसे पहले हम मार्किंग करेंगे। तो मार्किंग ये कर्व से हमें अंदर की साइड एक एक इंची दूरी पर ये मार्क करने हैं हमें। पूरे गोले में हम एक एक इंची की दूरी पर निशान लगा लेंगे। अब जो निशान लगाया उसके अंदर का डायामीटर हम नाप लेते हैं। ये देखिए साढ़े ग्यारह इंची आ रहा है हमारा ये डायामीटर। तो इसको हम साढ़े ग्यारह इंची के एक गोला बनाएँगे। तो गोला एक्यूरेटाइज के लिए ऐसा कर लेते हैं हम, क्योंकि इसको अब हम फोल्ड तो कर नहीं सकते, इसलिए इसके लिए एक थाली वगैरह कुछ ले लेते हैं, प्लेट या थाली या कोई ढक्कन वगैरह, वो इतने ही व्यास का, जिसका व्यास ग्यारह से साढ़े ग्यारह इंच हो, और उसे रखकर हम निशान लगा लेंगे। ये ग्यारह इंच के व्यास वाली मैंने एक ये थाली ले ली है, इसको मैं ऐसे इस तरीके से उल्टा रख देती हूँ और रखने के बाद इसे हम अच्छे से मार्क कर देंगे पूरे घेरे में। अभी हमने ये फेवी बॉन्ड लिया है, फेवी बॉन्ड की मदद से हम ये सारे स्टोन्स को चिपकाएंगे। ये फेवी बॉन्ड का ग्लू बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, इसे बहुत जल्दी चिपक जाता है। ये देखिए इस तरीके से हम सारी बाउंड्री वॉल पर पूरे घेरे में हम ये गोल वाले स्टोन्स चिपका लेते हैं। पूरी एक लाइन हमने कुंदन की लगा ली, गोल कुंदन की। अब ये स्टोन चेन ली है, इस स्टोन चेन को इसके सहारे सहारे बिल्कुल किनारे किनारे पूरे राउंड में जैसे हमने ये कुंदन घुमाया उसी तरीके से स्टोन चेन को भी घुमा देंगे। अब ये अंदर की साइड में जो सर्किल बनाया है, इस सर्किल में हम स्टोन चेन लगाएंगे और एक बार नहीं, एक बार लगाने के बाद में और थोड़ा सा गैप देने के बाद एक बार और लगाएंगे, दो राउंड यानी हम इसमें सर्किल चेन का घुमाएंगे।
दो बार स्टोन चेन लगाने के बाद हमने गोल वाले कुंदन लिए हैं और इन कुंदन को तीन तीन चार चार कुंदन को इस तरीके से लगा करके ये ब्लॉक को हम सेपरेट करेंगे। अब ये देखिए पेटल्स हमारी सेपरेट हो गई। अब ये कुंदन के ही हमने बूटियाँ ली हैं। हर ब्लॉक के अंदर सेंटर में एक एक बूटी लगा देते हैं कि अभी सात इंच के व्यास की एक प्लेट लिए हमने सेंटर में रखी। इसे भी जैसे हमने बड़े घेरा बनाया था उसी तरीके से इसके अंदर भी एक घेरा बना लेते हैं। इस सर्किल में भी हम स्टोन चेन लगा लेते हैं, जैसे हमने ये बाहर वाले सर्किल में लगाई थी। अंदर वाले सर्किल में भी हमने ये डबल चेन लगा दी है। अभी देखिए लीव्स की शेप में हमने कुंदन लिए हैं। इन कुंदन को तीन तीन कुंदन की हम ये छोटी छोटी सी बूटियाँ टाइप की बनाएँगे और इनको हम लगा देते हैं, चिपका देते हैं। ये पूरे सर्किल में हमने इस तरीके से तीन तीन लीव्स की बूटियाँ बना दी और एक एक स्टोन्स बीच में लगा दिए हैं। अब देखिए ये लीव्स वाली शेप के मैंने कुंदन लिए हैं। ये कुंदन को हम अंदर की साइड में ये पूरे घेरे में बिल्कुल पास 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 लगा लेते हैं चारों तरफ, क्योंकि पोशाक हम बिल्कुल ज्वेलरी स्टाइल में बना रहे हैं तो हमें उसी तरीके से बनानी पड़ेगी जैसे ज्वेलरी बनती है कान्हा जी की। इस सारे कुंदन हम फेवी बॉन्ड से ही चिपकाएंगे। एक घेरा हमने बना लिया, साथ ही ये मुझे स्टोन्स है ना कम लग रहे थे तो ये मैंने बूटियाँ भी लगा दी हैं इसके साथ साथ। ये स्टोन चेन भी लगा दिया इसके साथ साथ। एक अब हमने ये वॉल चेन ली है, तो स्टोन चेन के साथ साथ हम ये वॉल चेन भी लगा देते हैं। इससे लुक बहुत अच्छा आ जाता है, ज्वेलरी वाला बिल्कुल लुक आ जाता है। और ये जो दोनों लाइनें बनाई है ना, इनके बीच में भी एक वॉल चेन हम लगा देते हैं। वॉल चेन के बाद में अब ये स्क्वायर कुंदन लिए हैं। स्क्वायर कुंदन का पूरी एक लाइन हम स्क्वायर कुंदन के लगा देते हैं और बिल्कुल पास पास सटा सटा करके लगाएंगे ये कुंदन हम। जैसे जैसे हमारी पोशाक ये पूर्णता की ओर बढ़ रही है, इसकी खूबसूरती बढ़ती ही जा रही है। देखिए कितनी सुंदर लग रही है। अब फिर से एक वॉल चेन लगा लेते हैं और वॉल चेन लगाने के बाद में हम ये किनारे पर भी, ये सॉरी कमर की गोलाई पर भी हम वॉल चेन और स्टोन चेन दोनों लगा लेंगे। इतनी पोशाक बनने के बाद में थोड़ा सा पोर्शन हमारा खाली बचा है बीच का, इसमें भी हम ये छोटी छोटी तीन तीन पत्तियों वाली बूटियाँ बना देते हैं और ये थोड़ी पास पास ला बनाएंगे।
ये पूरा घेर हमारा बनकर तैयार हो गया। अब इसकी चोली बना लेते हैं। चोली हम बड़ी प्यारी सी डिज़ाइनर बनाएंगे। चोली के लिए हमने सब साढ़े पाँच इंची चौड़ा और ये ग्यारह इंची लंबा वेलवेट का फैब्रिक लिया है। इसे पेस्टिंग फोम से हमने पेस्ट कर लिया है ताकि इधर उधर से रेशे ना निकले और कटिंग में और सिलाई में फिनिशिंग आ सके। अस्तर भी हमने कट कर लिया है। अस्तर के ऊपर पहले, सबसे पहले हम इसे चार तह में फोल्ड करेंगे, एक बार लंबाई में और एक बार चौड़ाई में। और कॉर्नर से हम थ्री फोर्थ इंची लेकर के इसकी गले की गोलाई कट करेंगे। ये थ्री फोर्थ इंची लेंगे हम, आधा इंची से दो पॉइंट ज़्यादा, थ्री फोर्थ इंची चौड़ाई में और थ्री फोर्थ ही गोलाई में। और इस पर हम गोलाई में कट करेंगे, गले की गोलाई। इसको देखिए गोल कट करके, और साथ ही हम नीचे से इसको डेढ़ इंची करीब हम नीचे से भी ले लेंगे। देखिए यहाँ से ये ले लेते हैं हम डेढ़ इंची, और ये थोड़ी सी गोलाई देते हुए इसे तिरछा हम ले लेते हैं। इसे पीछे से हम ओपन रखेंगे तो पीछे से भी इसकी कटिंग कर देते हैं। अस्तर के ऊपर इसे उल्टा रख के दोनों साइड से सिलाई लगा देंगे और दो ये ऊपर और नीचे दोनों साइड से हम इसे ओपन ही रखेंगे ताकि हम इसे पलट सकें। बीच में से अब ये गोलाई कट कर देंगे गले की, और साइड से जो अस्तर दिखाई दे रहा है उसको भी कट करके हम बाहर निकाल देंगे। इसे पलट देते हैं। देखिए बहुत आसानी से इसे पलट जाता है ये, बिना किसी दिक्कत के ये चोली हमारी पलट गई। अब इसमें दोनों सिरों से सिलाई लगा देते हैं मोड़ करके थोड़ा थोड़ा, यहाँ पर भी और ये इन दोनों सिरों में भी।
बांधने के लिए डोरी लगा देंगे यहाँ पर नीचे।
ये देखिए, ये चोली जब हम पहनाएँगे ना ठाकुर जी को, इस तरीके से गले में डालेंगे और डालने के बाद ये पीछे की साइड ले जाएँगे और यहाँ पर ले जा कर के ये कमर में हम बाँध देंगे। तो इस तरीके से हमारे ठाकुर जी ये चोली पहनेंगे। अब इसका डेकोरेशन करते हैं। डेकोरेशन हम उसी स्टाइल में करेंगे जैसा हमने घेर में किया है। हमने घेर में चेन लगाई है, उसी तरीके से यहाँ पहले किनारे किनारे पर हम ये चेन लगाएँगे, स्टोन चेन। उसके बाद में एक बार और लगा देंगे, बॉल चेन लगा देंगे साथ ही। और ये वाली जो हमने बीट्स लगाए ना, ये बीट्स यहाँ किनारे किनारे लगा देंगे। तो इस तरीके से बिल्कुल ऐसा लगे जैसे नेकलेस पहना है ठाकुर जी ने। इस तरीके से हम इसका डेकोरेशन कर लेते हैं।
तो देखिए दोस्तों, ड्रेस पूरी बन गई है और कितनी खूबसूरत ड्रेस लग रही है ना, एकदम रॉयल महाराजाओं वाली ड्रेस लग रही है। ठाकुर जी हमारे घर की महाराजा ही हैं, उन्हें हम ऐसी ही ड्रेस पहनाना पसंद करेंगे दिवाली के दिन, और ये सर्दियों में भी पहना सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, पसंद आई है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। और हाँ, इसकी पगड़ी हम अगले वीडियो में आपको सिखाने वाले हैं। तब तक के लिए राधे राधे।